हेलो दोस्तों, welcome to easy investing. तो आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि मात्र पच्चीस रुपए में कैसे आप Nifty 50 के इंडेक्स में निवेश कर सकते हैं और देश की टॉप 50 कंपनी में निवेश कर सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ पच्चीस रुपये में कैसे आप Nifty 50 के इंडेक्स में निवेश कर सकते हैं, ये सारा कुछ हम समझेंगे आज की वीडियो में। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए, जो लोग काफ़ी स्मॉल कैपिटल के साथ मार्केट में आते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखेंगे ये कौन सा etf है जिसमें आप सिर्फ पच्चीस रुपये में देश की टॉप फिफ्टी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें जो कि Nifty 50 का इंडेक्स है उसको कौन सा etf कवर करता है। वो करता है Nifty 20, जो कि मार्केट का बहुत ही फेमस etf है और बहुतों का फेवरेट etf है। तो ये सबसे रिलायबल etf है क्योंकि ये सबसे रिलायबल इंडेक्स को कवर करता है, पर इसका प्राइस दो सौ पैंतालीस रुपये है। तो यहाँ पर हमें तकरीबन ढाई सौ रुपये पे करने पड़ते हैं एक यूनिट के लिए। पर हम चलिए अब जान लेते हैं कि वो कौन सा etf है जो इससे दस गुना सस्ते प्राइस में यानी सिर्फ पच्चीस रुपये में आपको देश की टॉप फिफ्टी कंपनी में यानी Nifty 50 के इंडेक्स में निवेश करने का ऑप्शन दे रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए, इस etf का नाम है Aditya B S L Nifty 50 ETF, जो कि आदित्य बिरला की तरफ से आता है। तो देख सकते हैं इस etf का प्राइस आज की ट्रेडिंग सेशन में सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये पे ट्रेड होता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि Nifty 20 से कंपेयर करने जाएंगे तो आपको दस गुने सस्ते प्राइस में देखने को मिल रहा है। और देखिए, ये बिल्कुल Nifty 50 के इंडेक्स को कवर करता है और ये बिल्कुल Nifty 20 जैसा ही है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक साल में बाईस परसेंट के रिटर्न बना के दिया है इस etf ने। और वहीं आप अगर जो Nifty 50 के इंडेक्स से कंपेयर करेंगे तो Nifty 50 का ये इंडेक्स है, इसने भी बीते एक साल में सिर्फ बीस और साढ़े बीस परसेंट के रिटर्न बना के दिए हैं, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। और वहीं जिस etf की बात हम कर रहे हैं वो उसने कहीं ना कहीं आउट परफॉर्म किया है और दो परसेंट ढाई परसेंट के आसपास रिटर्न ज़्यादा देखने को मिल रहा है यहाँ पर। और वहीं अगर आप Nifty 20 से कंपेयर करना चाहेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं Nifty 20 ने भी सेम रिटर्न निकाल कर दिए हैं twenty two point three four percent के। तो ऑलमोस्ट सेम etf है, सेम रिटर्न है, पर यहाँ पर जो मेन डिफरेंस है वो है प्राइस का। तो छोटे निवेशकों के लिए कहीं ना कहीं ये etf काफ़ी शानदार निकल के आ रहा है कि आप समझ सकते हैं Nifty 50 में कितनी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं और उन कंपनियों के स्टॉक प्राइस भी काफ़ी महंगे-महंगे हैं और ज़्यादातर स्टॉक के प्राइस एक हज़ार के ऊपर तक भी हैं। और यहाँ पर आप सिर्फ पच्चीस रुपये में देश की टॉप फिफ्टी कंपनी में इन्वेस्ट करने वाले हैं, तो अपने आप में ये बहुत बड़ी बात है। तो चलिए और भी डिटेल में समझ लेते हैं इस etf के बारे में। तो ये Groww के प्लेटफॉर्म में हम इस etf को समझते हैं डिटेल में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं इसका फंडामेंटल्स तो एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात की जाए तो बाईस करोड़ का इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है। और नंबर ऑफ़ स्टॉक तो 50 ही होंगे क्योंकि निफ्टी 50 का ETF है, एक्सपेंस रेशियो 0.06 का है। चलिए और चीज़ें देख लेते हैं। तो ये ETF फाउंड हुआ था 2011 में, तो ये कोई नया ETF नहीं है, मार्केट का काफ़ी पुराना ETF है। और etf सिंबल की बात की जाए तो bslnifty, इस etf कोड को आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा और इसे नोट कर लीजिएगा। आपका जहाँ भी demat account है इस कोड को डालेंगे तो आपको ये etf मिल जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं इसमें जो भी कंपनियां हैं वो सब निफ्टी 50 की है और निफ्टी 50 के जो इंडेक्स में जितना वेटेज है उतना ही वेटेज यहाँ पर दिया गया है। आप यहाँ कंपेयर कर सकते हैं nifty bees से। और बाकी वॉल्यूम देख लेते हैं तो वॉल्यूम एक बार देखना इंपॉर्टेंट होता है। तो वॉल्यूम इसमें जो आज की ट्रेडिंग सेशन में आता हुआ देखने को मिला है वो है एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ पैंतीस का, क्योंकि एक लाख के ऊपर वॉल्यूम है तो कह सकते हैं ठीक ठाक वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो अगर आप बहुत बड़ा निवेश करने वाले हैं तो एक बार ज़रूर ध्यान में रखिएगा इस वॉल्यूम के फिगर को कि इसमें आपके हिसाब से वॉल्यूम है या फिर नहीं है। बाकी अगर आप हज़ारों में ही इन्वेस्ट करने वाले हैं, कुछ हज़ार रुपए ही लगाने वाले हैं इस ETF में, तो आपको प्रॉब्लम फ़िलहाल नहीं होगी क्योंकि इतना वॉल्यूम सफिशिएंट है स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए। और देखिए कहीं ना कहीं ये ETF स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है, क्योंकि देखिए जिनके पास कैपिटल कम है वो कहीं ना कहीं अगर आप nifty bees बाय करने जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक यूनिट के लिए ढाई सौ रुपये पे करने पड़ते हैं, जो कि कहीं ना कहीं अपने आप में थोड़ा सा ज़्यादा है। तो अगर आप इस ETF में निवेश करेंगे तो सिर्फ पच्चीस रुपये में ही इन्वेस्ट कर सकते हैं और वहाँ वहाँ के कंपैरिजन में यानी nifty bees के कंपैरिजन में यहाँ पर आपको दस गुना क्वांटिटी ज़्यादा मिलेगी क्योंकि इसका प्राइस दस गुना सस्ता है। और साथ ही उन निवेशकों के लिए भी ये ETF अच्छा है जो कि कहीं ना कहीं अपनी सेकेंड या थर्ड बाइंग करते हैं। तो देखिए जैसा कि हम जब सेकेंड या थर्ड बाइंग के लिए जाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो ETF होता है वो एवरेज हो जाता है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं सेपरेटली अपना ETF मेंटेन करना, तो अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, पहला लॉट लगा चुके हैं और आपको फिर से थोड़ा सा निवेश करना है किसी गिरावट में, तो आप इस ETF को भी कंसिडर करके चल सकते हैं जो कि आदित्य बिरला की तरफ से आता है। तो ऐसे में आप सेपरेटली बेच पाएंगे, अदरवाइज़ कई बार फीफो का इशू हो जाता है तो वहाँ पर आपको फिर समझ में नहीं आता है कि कितना परसेंट रिटर्न बना है और कितना कौन सी क्वांटिटी पहले बिकी है, क्योंकि फीफो में क्या होता है जो क्वांटिटी हम पहले बाय करते हैं वही पहले सेल होती है, तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट वाला सिस्टम होता है। तो ऐसे में बहुत से लोग निवेशकों को कन्फ्यूज़न हो जाता है। तो ऐसे में आप चाहें तो सेपरेटली अलग अलग ETF बाय कर सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग के पास एक ही demat account होता है, तो उन लोग के लिए भी ये ये वाला ETF एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है कि वो अलग अलग etf बाय करें। पहले ही बाइंग आप करना चाहते हैं तो इस बाय etf में कर सकते हैं nifty bees में, फिर अगर आप सेकेंड लॉट लगाना चाहते हैं तो इस वाले ETF में लगा सकते हैं। तो ऐसे में आप अलग अलग बेच पाएंगे जब बेचना चाहेंगे। तो ये था एक निफ्टी 50 का ETF जिसमें आप सिर्फ पच्चीस रुपये में इन्वेस्ट कर सकते हैं और देश की टॉप 50 कंपनी में अपनी होल्डिंग ले सकते हैं। तो ये ETF आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्या आप इसमें निवेश करना चाहेंगे या फिर नहीं, इसका भी जवाब ज़रूर दीजिएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।